So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड आज का जो वीडियो हुआ काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आप सभी के लिए। फ्रेंड आज के वीडियो में मैं बात करूंगा hatchback cars और sedan car के बारे में। दोनों को कंपैरिजन करेंगे। बहुत से मैक्सिमम ऐसे लोग हैं जिन्हें नहीं पता है आखिर hatchback cars क्या होती है और sedan car क्या होती है। ये दोनों में आखिर मतलब difference है क्या? Hatchback क्या है? है तो कार ही, दोनों भी कार ही है, बट hatchback और sedan आखिर ये है क्या, क्या कैटेगरी है, क्या दोनों में difference है, और बहुत से लोगों को ये कंफ्यूजन होता है। आज के वीडियो में आपको सारी बातें क्लियर करूंगा आखिर hatchback क्या है और sedan क्या है। तो वीडियो बिल्कुल एंड तक देखना। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो hatchback जो होती है फ्रेंड्स वो एक व्हीकल की कैटेगरी है, या sedan भी जो है वो एक व्हीकल की कैटेगरी है। हर एक व्हीकल को उसके डिज़ाइन के हिसाब से, उसके शेप्स के हिसाब से अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया है। लाइक hatchback आती है, सेडान्स भी आती है, और भी बहुत से एस यू SUVs हो गई, एम यू वीज हो गई, एम पी वी हो गई, तो ये सब अलग अलग कैटेगरी है। अभी स्क्रीन पे लेके चलता हूँ, दो कारों को रखते हैं hatchback और sedan को, और कंपेयर करके आपको समझाता हूँ कि क्या दोनों में difference, सारी चीज़ें आपको अभी क्लियर हो जाएंगी। तो अभी चलो स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और कंपेरिजन करके आपको मैं बताता हूँ, दोनों के डिफरेंसेस बताता हूँ।
तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ hatchback cars के बारे में। Hatchback car ऐसी कार होती है जो कि दो कंपार्टमेंट में डिवाइड होती है। अब दो कंपार्टमेंट कैसे? पहला कंपार्टमेंट जो होता है वो होता है इंजन कंपार्टमेंट और दूसरा जो होता है वो पैसेंजर कंपार्टमेंट। मींस फर्स्ट जो है वो आपका बोनट है जहाँ इंजन रहता है और सेकंड जो है वो पैसेंजर कंपार्टमेंट है। और अगर मैं बूट की बात करूँ, मींस अगर डिक्की की बात करूँ, तो वो पैसेंजर कंपार्टमेंट के अंदर ही दिया जाता है। मींस एक तरह से कह सकते हो hatchback cars के अंदर इनबिल्ट बूट स्पेस रहती है, इस वजह से इस कार को hatchback का नाम दिया जाता है। अब बात करते हैं सेडान्स कार की। जैसे कि आपको पता ही है फ्रेंड, hatchback cars में दो पार्टीशन होते हैं, वैसे ही sedan car के अंदर तीन पार्टीशन दिए जाते हैं, मींस तीन कंपार्टमेंट दिए जाते हैं। पहला होता है इंजन कंपार्टमेंट, दूसरा होता है पैसेंजर कंपार्टमेंट जहाँ पे आपके जो भी पैसेंजर बैठते हैं, और साथ में एक एक्सटर्नल कंपार्टमेंट दिया जाता है जो कि है बूट कंपार्टमेंट। Hatchback में आपने देखे होंगे पैसेंजर कंपार्टमेंट के अंदर ही आपको बूट स्पेस या फिर डिक्की देखने को मिलती है, लेकिन sedan car के अंदर आपको कोई एक्सटर्नल बूट स्पेस देखने को मिलती है जो कि मिनिमम four hundred, four fifty, five hundred या सिक्स हंड्रेड लीटर की भी होती है। अब चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं, कुछ प्रैक्टिकल्स आपको मैं बताता हूँ। ये आप देख सकते हो, ये है फिएट पुंटो का hatchback car का बूट स्पेस।
और ये है sedan car फिएट लीनिया का बूट स्पेस। तो दोनों का difference आप देख सकते हो hatchback और sedan का, कि स्पेस आपको sedan में ज़्यादा देखने को मिलती है।
सो फ्रेंड, आपके मन में ये भी डाउट हो रहा होगा कि hatchback और sedan तो हमें समझ गया, लेकिन इस दोनों का फ़ायदा है क्या? hatchback का क्या फ़ायदा है और sedan में कन्वर्ट करके उसी व्हीकल को आखिर फ़ायदा क्या है? तो फ़ायदे की अगर मैं बात करूँ तो आपकी जो hatchback cars होती है, कोई भी ऑप्शन आप ले लो, कोई भी व्हीकल आप ऑप्शन ले लो hatchback में, उसमें जो बूट स्पेस होती है, जो आपकी डिक्की होती है, उसमें आपको जो स्पेस है वो काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिलता है। लाइक अगर आप ज़्यादा लगेज उसमें डालना चाहें तो वो आप डाल नहीं सकते। तो ये एक इशू बन जाता है hatchback के अंदर कि अगर आपकी फैमिली बड़ी है, आप अगर पाँच मेंबर्स भी है, उनके अगर सारा आप लगेज आपके hatchback के अंदर फिट करना चाहे तो वो आसानी से फिट नहीं होते। बहुत मुश्किलें आती है hatchback के अंदर में, क्योंकि बूट स्पेस बहुत कम आपको देखने को मिलता है, क्योंकि एक तरह से इनबिल्ट बूट स्पेस है, इसलिए बहुत ही मिनिमम आपको देखने को मिलता है। आ, कई कई व्हीकल्स में आपको 170 लीटर, 200 लीटर या 230 लीटर की बूट स्पेस देखने को मिलती है, जो कि अगर ज़्यादा लगेज के लिए सफिशिएंट नहीं है। लेकिन यही इसी hatchback को हम sedan से कंपेयर करें तो sedan में वही इसका इशू जो था, आपका लगेज रखने का इशू, वो यहाँ क्लियर हो गया है, यहाँ सॉल्व हो गया है। तो यहाँ आपको एक काफ़ी बड़ी एक एक्सटर्नल बूट स्पेस देखने को मिलती है, जो कि आप कह सकते हो साढ़े चार सौ लीटर या पाँच सौ लीटर या छः सौ लीटर की होती है। वहीं आपको जो hatchback में 170 लीटर, 200 लीटर की बूट स्पेस देखने को मिल रही है, वही आपकी sedan में 500 लीटर या 600 लीटर की देखने को मिल रही है। तो अब आप सोच सकते हो अगर hatchback से कंपेयर करें तो आप दो से तीन hatchback का सामान एक sedan के अंदर रख सकते हो। कितना मतलब ज़्यादा बूट स्पेस आपको देखने को मिलता है। मीन्स दो तीन कारों का सामान, मैक्सिमम जो भी सामान है वो एक sedan के अंदर आ सकता है। तो मीन्स यहाँ अगर दोनों को कंपेयर किया जाए तो बूट स्पेस यहाँ ज़्यादा मिलने वाली है। अगर sedan का जो मेन पर्पस है वो है maximum boot space availability, means travelling में आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला, लगेज से रिलेटेड कोई भी इशू आपको व्हीकल में नहीं देखने को मिलेगा। तो यही है दोनों का। अगर आपके मन में ये भी डाउट हो रहा होगा कि आखिर मतलब फ़ायदा क्या है ये है sedan और hatchback में, तो ये फ़ायदा है बूट स्पेस मैक्सिमम आपको sedan में मिलने वाली है। तो ये डिफरेंसेस आपको समझ गया होगा। कोई भी आपके डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी अदर, तो आप कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली कर सकते हो। मैं जल्द से जल्द रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा और देता भी हूं। सो बट आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।